Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का science lesson number four disaster management, इस लेसन का सेकेंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है स्टूडेंट, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पे आपको सिक्स स्टैंडर्ड के साइंस, हिस्ट्री, सिविक्स, मैथ्स और इंग्लिश के भी वीडियोस मिलेंगे, तो फर्स्ट पार्ट को भी ज़रूर देखिए और इस वीडियो को भी पूरा देखिए। स्टूडेंट देखिए, फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि डिजास्टर क्या होता है। डिजास्टर के टू टाइप्स हमने देखे थे, मैनमेड एंड नेचुरल डिजास्टर। आज के पार्ट में हम देखेंगे remedial and preventing measures, means disaster होने के बाद या फिर डिजास्टर जब होते हैं तो हम किस तरीके से रेमेडीज़ कर सकते हैं या फिर किस तरीके से प्रिवेंट कर सकते हैं डिजास्टर को। Let us see what precaution we can take before और in the event of a natural और मैनमेड डिजास्टर, कि हम किस तरीके से प्रिकॉशन ले सकते हैं डिजास्टर होने से पहले या फिर डिजास्टर होने के बाद, कि अगर नेचुरल डिजास्टर हो या फिर मैनमेड डिजास्टर हो तो उनके लिए प्रिकॉशन कौन सी लेनी चाहिए। तो फर्स्ट आपको दिया है keep watching TV and radio news and bulletins, कि अगर कोई डिज़ास्टर होने वाला होता है तो उसके पहले अगर कोई इन्फॉर्मेशन अगर हमें दी जाती है तो हमें टीवी से न्यूज़ जो होती है उनसे पता चल जाता है, या फिर डिज़ास्टर होने के बाद कुछ इन्फॉर्मेशन जो दी जाती है टीवी एंड रेडियो के ऊपर तो उन्हें हमें देखना चाहिए। सेकंड है use battery operated radios and mobiles. तो देखिए, जैसे कि अगर कोई डिज़ास्टर हो जाता है तो उसके कारण इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई अगर नहीं हो पाता है तो ऐसे में हमारे पास जो बैटरी के ऊपर चलने वाले रेडियो या फिर मोबाइल्स होते हैं वो होना ज़रूरी होता है। थर्ड वन है the warning issue by the meteorological department carefully, कि जो डिपार्टमेंट होते हैं जो हमारी हेल्प करते हैं ऐसे समय पर, तो उनके द्वारा दी गई जो वार्निंग्स होती है उन्हें हमें सुनना चाहिए केयरफुली। फोर्थ वन है use the website W W dot I M D dot government dot in, तो ये जो वेबसाइट है उसे हम यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ वन है land side landslides occur in hilly areas due to a cloud burst और हेवी रेन्स, कि लैंडस्लाइड किसके कारण होता है, हिली एरियाज में जहाँ पे क्लाउड बर्स्ट होता है या फिर हेवी रेन होती है तो लैंड लैंडस्लाइड होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ऑन सच ओकेजन, तो ऐसे समय पे do not take shelter at the foot of a hill, तो ऐसे समय पर हिल जो होती है उसके फुट ऑफ हिल मीन्स जो नीचे का पार्ट होता है वहाँ पे हम शेल्टर ना ले तो वो अच्छा होता है। सिक्स वन है during floods do not linger in houses और एरियाज ऑन रिवर बैंक्स, कि जब फ्लड आती है, बाढ़ आती है तो ऐसे समय पे घर में रहना या फिर रिवर साइड में जो जगह होती है वहाँ पे हमें नहीं रुकना चाहिए। Seek shelter in other safe places, जहाँ पे सेफ प्लेसेस होती है, जगह होती है, वहाँ पे हम रुक सकते हैं। Move to safer places at a greater height, जहाँ पे हाइट ज़्यादा होगी मीन्स पानी वहाँ तक नहीं आ पाएगा, वहाँ पे हम मूव हो सकते हैं। Do not step into the water current और drive a vehicle into them, अगर पानी का बहाव ज़्यादा है तो वहाँ पे हमें अ, हमारे जो व्हीकल्स है उनको नहीं चलाना चाहिए या फिर वहाँ पे हमें नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा चांसेस होते हैं कि हम बह सकते हैं या फिर हमारे व्हीकल भी पानी के साथ बह सकते हैं।
सेवेंथ वन है during an earthquake road split open the ground cracks railway track get uprooted. तो जब अर्थक्वेक आता है, भूकंप होता है, तो रोड में क्रैक आ जाते हैं, ज़मीन में क्रैक्स आ जाते हैं, रेलवे ट्रैक्स जो हो वो निकल जाते हैं। तो hence when moving from one place to another ensure that the road is safe further on. तो हमें पहले ये देखना चाहिए, अगर हम एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं जब अर्थक्वेक हो चुका है तो वहाँ पे हमें देखना चाहिए कि सेफ जगह है या नहीं है, रोड सेफ है या नहीं, और उसके बाद ही हम आगे जा सकते हैं। तो ये कुछ प्रिकॉशन होती है जो हमें लेनी चाहिए। नंबर एट आपको दिया है take shelter in relief camps as they provide medicine, food packets, drinking water, first aid etcetera. कि जैसे हम लोग देखते हैं अगर बाढ़ आ जाती है या फिर कोई भी डिज़ास्टर होता है उसके बाद में कुछ कैंप्स लगते हैं कि जहाँ पे लोगों को हेल्प मिलती है, मेडिसिन्स मिलते हैं, फूड पैकेट्स मिलते हैं, ड्रिंकिंग वाटर मिलता है, फर्स्ट एड दिया जाता है, तो वहाँ पे हम रुक सकते हैं। नाइन्थ वन है to get protection from fire, use fire extinguisher in public places like schools, hospitals, railway station etcetera. कि अचानक से अगर कहीं पे आग लग जाती है तो जो फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में, उनको हम क्या कर सकते हैं, पब्लिक प्लेसेस में यूज़ कर सकते हैं, जिससे सब लोगों की हेल्प हो सकती है। देखिए यहाँ पे आपको पिक्चर्स दिया है, जैसे कि इस तरीके के कैंप लगते हैं जहाँ पे लोगों की हेल्प की जाती है। इस तरीके से जब अर्थक्वेक आता है तो कुछ जो रेमेडीज़ या फिर प्रिकॉशन हमें पता होनी चाहिए जो हमें हेल्प कर सकती है। नेक्स्ट है first aid. In day to day life sometimes we have to face disaster और एक्सीडेंट ऑफ वेरिंग प्रोपोर्शंस। कि डे टू डे लाइफ में भी कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हो सकते हैं जब, अ, या फिर एक्सीडेंट्स हो सकते हैं जब हमें फर्स्ट एड की ज़रूरत होती है। On such occasions it is necessary to give some immediate aid even before medical treatment become available. तो फर्स्ट एड का मीनिंग यही होता है कि अचानक से कोई इंसिडेंट हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, तो उस समय मेडिकल ट्रीटमेंट मिलने से पहले अगर हम इमीडिएटली कोई ट्रीटमेंट दे सके उसके लिए फर्स्ट एड को यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें हमें फर्स्ट दिया है कि एक्सटर्नल ब्लीडिंग अगर होता है तो उस टाइम हम किस तरीके से ट्रीटमेंट ले सकते हैं या फिर कर सकते हैं। If a person is bleeding first make him sit और लाई डाउन कंफर्टेबली। अगर किसी इंसान को ब्लीडिंग हो रही है, कहीं पे लग गई है और ब्लीडिंग या फिर खून निकल रहा है, तो ऐसे समय पे उस इंसान को हमें अच्छे से बिठाना चाहिए या फिर सुलाना चाहिए comfortably. Keep the bleeding part of the body above the level of the heart and clean it with water. कि बॉडी का जो पार्ट है वो इस तरीके से रखना चाहिए कि जो above the level of heart आएगा और उसे हमें पानी से, क्लीन पानी से क्या करना होगा, वॉश करना होगा, साफ करना होगा। सेकेंड दिया है बर्न्स एंड स्कार्स, जिसमें माइनर बर्न्स के लिए हम देखेंगे कि ट्रीटमेंट क्या हो सकती है। The injured part should be wash with water और held under water. Minor burns अगर हुआ है, थोड़ा बहुत जला है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इंजर्ड जो पार्ट है उसे वॉश कर सकते हैं, पानी के नीचे हम पकड़ सकते हैं। जैसे कि आपके अगर हाथ में बर्न हुआ है, हाथ में अगर यहाँ पे बर्न आता है, माइनर बर्न, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, नल के पानी के नीचे हाथ पकड़ सकते हैं। Give the victim water to drink, clean the wound using a cotton swab soak in an antiseptic solution. कि जो हम कॉटन स्वैब यूज़ करेंगे उसे पहले एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन में सोक करने के बाद जो है जो जख्म हुई है वहाँ पे उसे क्लीन कर सकते हैं। Do not apply oily ointments. अगर जला हुआ पार्ट है तो वहाँ पे हमें ऑयली ऑइंटमेंट को यूज़ नहीं करना है। Cover wounds using dry dressing, और जहाँ पे जला होता है वहाँ पे हम ड्राई ड्रेसिंग ही करेंगे हमेशा। उसके बाद सीरियस अगर बर्न होता है तो क्या करेंगे, गिव इमोशनल सपोर्ट। सबसे पहले तो उस पर्सन को इमोशनली सपोर्ट देना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। Cover the wounds with sterilize cloth, कि स्टरलाइज जो क्लोथ होते हैं मीन्स जिससे जो जख्म वहाँ पे हुए हैं वहाँ पे इन्फेक्शन ना हो, इसके लिए स्टरलाइज क्लोथ को ही हमेशा यूज़ करना चाहिए। Remove jewellery, shoes etcetera if easily possible. अगर किसी को बर्न हुआ है जैसे कि पैर में है तो शूज़ अगर पॉसिबल है निकालना तो उसे पहले निकालना चाहिए, या फिर ज्वेलरी है तो उसे रिमूव करना चाहिए। Do not touch और burst the blister on the skin, तो हमें वहाँ पे टच नहीं करना है। Do not apply oily ointment, तो ऑयली ऑइंटमेंट जो होते हैं उनको यूज़ नहीं करना है। Do not try to remove the cloth if it is stuck to the burn skin. अगर कपड़ा जो है जहाँ पे स्किन जली हुई है वहाँ पे अगर चिपक जाता है तो उसे हमें रिमूव नहीं करना है। If the patient is conscious give water to drink but avoid tea और कॉफ़ी और अदर स्टिमुलेटिंग ड्रिंक्स। अगर पेशेंट कॉन्शियस हमें लग रहा है तो उसे हम पानी पीने के लिए दे सकते हैं, लेकिन टी और कॉफ़ी को हमें अवॉइड करना है। Get medical aid at once, और हमें मेडिकल एड ज़रूर देना चाहिए। नेक्स्ट दिया है sun stroke. When we work in the sun continuously for a long time, the body loses a lot of water and minerals. जब हम धूप में ज़्यादा से ज़्यादा देर तक काम करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारे बॉडी में जो पानी है वो लॉस हो जाता है, जो मिनरल्स है वो भी चले जाते हैं। That is the reason for sunstroke, और इसी कारण सनस्ट्रोक होता है, जैसे कि धूप लगने के कारण चक्कर आके हम गिर जाते हैं। तो इसमें रेमेडीज़ हम क्या कर सकते हैं, take the patient to a cool place और इन द शेड, कि पेशेंट को हम कूल प्लेस जहाँ पे ठंडी जगह है वहाँ पे लेके जा सकते हैं। Sponge the whole body with cold water, cold water से स्पॉन्जिंग कर सकते हैं। Place a cloth soak in a cold water on the neck, कि क्लोथ लेंगे जिसे कोल्ड वाटर में सोक करने के बाद नेक के ऊपर हम रख सकते हैं। Give plenty of water और लिक्विड लाइक अ शरबत टू ड्रिंक, कि उस इंसान को हम ज़्यादा से ज़्यादा पानी दे सकते हैं पीने के लिए और शरबत भी दे सकते हैं, जिससे जो पानी का लेवल है बॉडी में बढ़ जाएगा। If the patient feels like vomiting, make him lie prone, that means on his or abdomen with the head turn to one side. जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में हमें दिया है कि किसी पेशेंट को अगर वोमिटिंग हो रही है सनस्ट्रोक होने के बाद, तो इस तरीके से पेट के बल उसे लिटा के उसके बाद जो है हेड इस तरीके से एक साइड में टर्न करके रखना होगा। गेट मेडिकल हेल्प और shift the patient to a hospital. अगर ज़्यादा ही तकलीफ है तो ऐसे समय पे उस पेशेंट को हम हॉस्पिटल लेके जा सकते हैं। तो इस तरीके से मेजरमेंट्स कर सकते हैं।
नेक्स्ट है स्नेक बाइट। अगर सांप ने काट लिया तो क्या करेंगे? There are nearly two thousand species of snake. तो 2000 स्पीसीज के अलग अलग स्नेक्स होते हैं, लेकिन सारे के सारे जो पॉइजनस नहीं होते हैं। Of these only a few like a cobras, kraits, vipers and sea snakes are poisonous. तो कुछ ही जो स्पीसीज होते हैं स्नेक के वो पॉइजनस होते हैं। Therefore all snake bites are not fatal. However fear causes severe psychological shock which can result in death. तो कई बार ऐसे होता है कि लोग सांप ने काटा है ये सोच के ही काफ़ी डर जाते हैं, जिसके कारण साइकोलॉजिकल शॉक लग जाता है उनको और उसके कारण उनकी डेथ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। If you come across a snake contact a sarp mitra rather than killing the snake at once. अगर आपको कहीं पर भी स्नेक अगर दिखता है तो सर्प मित्र जो होते हैं वो स्नेक को पकड़ के जंगल में छोड़ देते हैं, तो ऐसे समय पर हम उन्हें बुला सकते हैं। तो यहाँ पे स्नेक को हमें किल नहीं करना है, जो सर्पमित्र होते हैं वो उन्हें पकड़ के जंगल में छोड़ देते हैं। यहाँ पे हम रेमेडियल रेमेडीज़ क्या कर सकते हैं अगर स्नेक बाइट होता है तो। तो फर्स्ट है wash the wound with water. जहाँ पे काटा है जो वुंड है उसको हम वॉश कर सकते हैं पानी से। Give emotional support to the patient, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि पेशेंट को इमोशनली सपोर्ट देना चाहिए। Tie a cloth tightly above the wound, जैसे कि पिक्चर में आपको दिख रहा है जहाँ पे वुंड है उसके ऊपर का जो हिस्सा होता है वहाँ पे हमें जो कपड़ा होता है टाइटली बांधना होता है। गेट इमीडिएट मेडिकल हेल्प, तो सबसे पहले क्या करना है कि ज़रूरी होता है मेडिकल हेल्प लेना, तो हम पेशेंट को डॉक्टर के पास भी लेके जा सकते हैं। तो ये रेमेडी हम यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट है डॉग बाइट, अगर कुत्ते ने काट लिया तो। In a dog bite there is a risk of infection through the blood, hence first aid and medical help are necessary. तो सभी चीज़ों में हमें ये देखना है कि जो फर्स्ट एड है हम अगर दे सकते हैं तो वो देना चाहिए और मेडिकल हेल्प हमें नेसेसरी है तो उसे ज़रूर लेना चाहिए। डॉग बाइट के चांसेस में क्या होता है कि रिस्क होता है इन्फेक्शन होने का ब्लड के थ्रू। तो यहाँ पे रेमेडीज़ क्या दी है, wash the wound with a solution of potassium permanganate और अदर एंटीसेप्टिक। कि जो वुंड होती है, जो जख्म होता है, उसे हम सॉल्यूशन जो होता है पोटेशियम परमैंगनेट का उससे साफ कर सकते हैं, या फिर जो अदर एंटीसेप्टिक होती है उससे हम वॉश कर सकते हैं। Cover the wound with a clean and dry cloth, जो जख्म हुआ है उसे हम क्लीन एंड ड्राई क्लोथ होगा उसे कवर कर लेंगे। Get a doctor's help and an injection of the anti rabies vaccine, जो एंटी रेबीज वैक्सीन जो होती है इंजेक्शन उसे दिया जाता है और यहाँ पे हम डॉक्टर की हेल्प ले सकते हैं। What we have learn, तो इस लेसन से हमने क्या सीखा, a sudden calamity is known as a disaster, की ऐसी विपदा आपत्ति जो होती है जो अचानक से आ जाती है जिसके कारण काफ़ी लोग मर जाते हैं या फिर जो प्रॉपर्टी का नुकसान होता है उन्हें डिजास्टर कहा जाता है। डिजास्टर कैन बी मैनमेड और नेचुरल, दो टाइप्स होते हैं, मैनमेड डिजास्टर और नेचुरल डिजास्टर।
Alertness and immediate action are necessary on such occasion. जब डिजास्टर होते हैं तो उस टाइम अलर्ट होना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एंड इमीडिएटली अगर हम हेल्प कर सकते हैं एक दूसरे की तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। Effective disaster management and use of remedial measures can help reduce the losses. तो इफेक्टिव Disaster Management अगर होता है और अगर हम अच्छी रेमेडीज मेजर्स कर सकते हैं तो उसके कारण लोगों की काफ़ी हेल्प हो जाती है। Every person should know about safety precaution and first aid. तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इसलिए दी है कि कभी भी अगर आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी तो आपको ये रेमेडीज़ पता होनी चाहिए। तो आई होप स्टूडेंट आपको ये पूरा लेसन काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो फर्स्ट पार्ट को भी ज़रूर देखिए और सेकंड पार्ट को भी देखिए, तब आपको पूरा लेसन अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।